और सबको मालूम है कि 2023 के विधान सभा चुनाओ परचार के दोरान हमारे देश के असरस्वी पधार्मंती नरेन मोदी जी 36 गड़ की जनता से वादा किये थे कि इस बार भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो जो भी मुख्यमंत्री होगा वो मुख्यमंत्री सबसे पहला काम 18 लाग गरीबों का आवाज सुक्रित करने का करेगा हमारे आदने परधान मंत्री जी ने चत्रीगड की जनता से वादा किया था मोदी की गारेंटी में भी यह है और मुझे बताते हैं वे खुसी हो रही है कि 13 दिसंबर 2023 को हमारी सरकार सपत ली और 14 दिसंबर 2023 को पहला के मिनिट में ही हमारी सरकार ने 18 लाग प्रधान मंत्री आवास की सुकृति दे दी और जो 40% रासी राज्जान्स होता है उसकी व्योस्था हमारी सरकार ने कर ली लेकिन ये आवास बनने में देरी इसले हुई कि उस वित्य वर्ष में जो केंद्रांस 36 गड़का था चुकि प्रदेश की सरकार राज्जान्स जमा नहीं की थी इसलिए भारत सरकार ने उस पैसे को दूसरे राज्जवे आबंडित कर दिया था लेकिन जब नया मित्यवर साया दोहजार 24 और 25 का तो कल ही हमारे 36 गड़के लिए कुल 8,44,931 प्रदानमंती आवास की सुपिति भारत सरकार से मिली है और इसके लिए पूरे 36 गड़के तरफ से और विशेशकर प्रदानमंती आवास से जो लाभानित होंगे सब के तरफ से हमारे देश के असवस्वी प्रदानमंती जी को बहुत बहुत उनको धनवाद करते हैं उन्होंने हमारे 36 गड़को 8,44,931 प्रदानमंती आवास की सुपिति दी है और हम लोगों ने 18,00,000 प्रदानमंती आवास की बात की है तो इसमें 8,44,931 की सुपिति तो बिली है CCC 2011 जी सुची के लोग पिछले 5 साल में बंचित हो गए थे और सिर्फ 36 गड़ में बंचित हो गए थे बाकिस सभी प्रतिसों में CCC 2011 के सुची वाले प्रदानमंती आवास से लावानित हो गए थे लेकिन यहां की सरकार की निस्कृता के कारण या रही करवाने के कारण बंचित हो गए थे तो आज जो हम लोग को 8,44,931 प्रदानमंती आवास की सुपिति मिली है उसमें से 6,99,331 प्रदानमंती आवास ये 2,0211 वाली सुची में से है और बागी एक लाग 47,600 ये जो आवास पनस वाले आवास पनस जिस प्रदेश ले स्टेश से 2011 की सुची वालों को प्रदानमंती आवास का निर्माट करवा दिया उनके हाँ आवास पलस भी सुरू हुआ तो हमारे हाँ तो एसी सिचे 2011 के लोगी लाब नहीं लेपाए थे तो आवास पलस का तो प्रस्न ही नहीं उठता था लेकिन आज ये एक साथ एसी सिचे 2011 का छे लाब निर्माट निर्माट थिनसो एक तीस और उसके साथी साथ एक लाब सैंतालिस हजार छे सो ये आवास पलस वाले हैं जिनकी भी सुर्गिर्ति 36 गड को मिली है और बाकी पीम जन्मन योजना जो बीवी टीजी लोगों के लिए है विशेस विच्छनों सुर्थित जनजाती के लोग जो राजपस्ति के दत्तक पुद्र कही जाते हैं से कोर्वा गिरोर अबुज माडिया पंडो वैगा इनके लिए जो पीम जन्मन 36 ये प्रधानमंत्री आवास बन रहा है बहुत पूर्ण वीवर चुके और आप लोगों को इभी हम बताना चाहेंगे कि पिछली कॉंग्रेस की सरकार ने जब विधानसभा का चुनाव आया तो एक प्रधानमंत्री आवास योदना का सुर्वात पिया था जिसमें 47,90 हुए उनको भी अपने आवास योदना में सामिल कर लिये हैं और दूसरी किस्द जारी कर दिये हैं और दूसरी किस्द भी उसमें जारी कर रहे हैं तो यह उदारता हमारी 46 सरकार ने इन 47,90 लोगों की उपर में भी किया है और पिछले जन्वरी से लेकर यह अगस्त तक यह आठ मेहने में 1,99,000 प्रधानमंत्री आवास का निर्माड जो कई अधूरी थे उसको भी पूर्ण कराने का काम छत्तिगर की सरकार ने किया है इस तरह से कूल मिलाके हम लोग आने वाले समय में जो 18,00,000 प्रधानमंत्री आवास की बात कही थी वो 18,00,000 आवास गरिभों को हमारी सरकार देने के लिए बचन बद्ध है और अभी हमारे देश के सवस्विक गरिमंत्री जी अमिल साथ जी आये थे उनसे भी आगरे किये थे और सबने हम लोग की मांग उचित समझा है और उन्होंने आस्वस्थ किया है कि इनके लिए अलग से प्रधानमंत्री आवास मोहया कराये जाएगा तो इस तरह के हमको लगता है कि उसके लिए भी दस अजाज से उपर प्रधानमंत्री आवास हमारे देश के जो बीवित हैं नकसलवात से वात्म समर्फन कर रहे हैं ऐसे लोगों के लिए भी हमलों प्रधानमंत्री आवास बनाने में मलब सक्षम होंगी